हेई गाईज वाट इस अप क्या हल चले हैं आप लोग के और दोस्तों आज हम यहाँ पर बात करने में नौइस की न्यू स्मार्ट वाच जिसका नाम है नौइस कलर फिट अल्टरा टू नौइस कलर फिट अल्टरा भी मैंने अपने चैनल पर यहाँ पर रिव्यू करी है और जो मेंज फीचर था वह था उसका डिस प्ले काफी बड़ा दिस्पले था और आपको यहाँ को लेनी चाहिए या फिर नहीं और वीडियो कर देना और क्यों स्टार करा चाहिए तो बिना किसी दिरी के स्टार्ट करते एं इसकी अन्पोक्सिंग से तो आपको कुछ इस तरह से हाँ पर देखने को मिलता है noise color fit ultra 2 watch कुछ इस तरह से है मेरे पास यह gold color में है और इसके लावा I think कुछ और colors में available है side way हाँ पर लिखा है design in India तो अच्छी बात है पीछे की तरफ इसके कुछ features लिखें तो जैसे मैं बता है यहाँ पर आपको 1.78 इसका काफी बड़ा amulet display देखने को मिलता है और इसकी जो resolution है 368 by 448 pixel तो काफी high resolution display है और उसके लावा यहाँ पर आपको always on display का भी जो feature दिया हुआ है blood oxygen monitoring है call and SMS quick reply का option है 60 plus sports mode है 7 days की battery life है 24 7 आपका heart rate monitoring आपको मिलेगा और यहाँ पर आपका जो animated watch faces भी आपको देखने को मिलते उसके बाद एक और यहाँ पर चोटा सा box है obviously इसमें इसकी documentation होगी तो सबसे पहले यहाँ पर जो user manual है तो जितने भी features रहेंगे इस watch के वाप यहाँ पर पढ़ सकते हो उसके बावा यहाँ पर एक warranty card है और उसके बाद यहाँ पर कुछ stickers है और उसके बाद यह जो watch है जैसा आप दिशते हो वह आपको कुछ इस तरह से packaging में दी गए है तो मैं हाँ पर इसको निकाल लेता हूँ और जैसा मैंने बताया था मैंने यहाँ पर यह gold color में ली थी तो strap यहाँ पर blue color है तो इसको हम थोड़ी दर देखेंगे बाकी जो box के content है उसे check कर लेते हैं और उसके बा और सबसे पहली चीज़ जो मैंने आप नोटिस कर रहा हूं कि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वह काफी से है काफी प्रीमियम सी लग रहे है और यहाँ पर जैसे मैंने बताया है आपको फ्रंट में 1.7 इंटेजी का यहाँ पर AMOLED डिस्पले देखने को मिलता है इसको on करें देखेंगे उसके लाबा साइड में हाँ पर एक बटन है तो जितने फंक्शन बगरा रहेंगे आप इससे कर सकते हो और यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी है वह यहाँ पर मेटल की है तो यह काफी से है तो काफी प्रीमियम सी फिल दे रहे है और पीछे की तरफ यहाँ प तो आप इसको इसली चेंज बगारा भी कर सकते हो तो ओवरोल दिखने में तो यह वोच काफी प्रीमियम सी लग रहे है बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी कासी है और गोल्ड कलर में देफिनेटली मुझे काफी से लग रहे है और अब एक बार इसको पने फोन के साथ इस करनी होगी noise fit और मैंने यह जो अल्री इंस्टॉल किवे तो इसे open कर लेते हैं और सबसे पहले जैसा आप देख सकते हो का यहाँ पर बैनर आ गया है तो मैं इसको क्लॉस कर देता हूँ और उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर पेर डिवाइस पर टैप करना है और दे काफी बड़ा है और obviously यहाँ पर जो डिस्प्ले है वो AMOLED है तो काफी dark deep black आपको देखने को मिलते हैं लेकिन एक चीज़ बलूगा कि जो normal LCD watches रहती है और in AMOLED displays में आपको definitely काफी difference देखने को मिलेगा और उसके लावा जैसे मैं बताया था यहाँ पर यह always on display भी support करता है ल उसके लावा अगर आपको यहाँ पर इसका जो watch face है उसे change करना होगा तो यहाँ पर आप इसको tap करके इस तरह से swipe करके change बगारा कर सकते हो और मैंने यहाँ पर जो watch face है उसे यहाँ पर change कर लिया है ताकि आप भी देख पाऊ उसके जो bezels है वो यहाँ पर काफी कम है जो comparatively क किसी दूसरी watches से तो मुझे यहाँ पर इसकी जो screen है काफी सही लग रही है और amulet display है तो यहाँ पर आपको काफी पंची से color देखने को मिल रहे है और in real life तो यहाँ पर मुझे इसका display काफी सही लग रहा है और काफी bright भी है उसके बाद अगर आप ऊपर से नीचे की तरह स notification panel है तो सारी notification आप यहाँ देख सकते हो नीचे से ऊपर की तरफ अगर आप स्वाइप करते हो तो इसके जो quick toggle buttons है और यहाँ पर सबसे पहले आपका जो battery saving का option आपको देखने को मिल जाएगा तो screen थोड़ी सी हाँपर जो dim हो जाएगी और यहाँ पर जो notifications आपको नहीं आए screen पर रख देता हूँ तो indoor outdoor में आपको यहाँ कोई problem नहीं होगी उसके बाद यहाँ पर do not disturb का option है तो definitely रात में आगर आप नहीं चाहते हो यह movie देखते है time कि आपको notification है तो आप यहाँ से इसको enable कर सकते हो torch का option है तो आपकी screen है वो bright हो जाती है white हो जाएगी और अंधेरे में थोड़ा बहुत यह काम आ जाती है और इसको off करने के लिए आपको यहाँ से इस पर tap कर देना वापिस से और इसके बाद यहाँ पर last option है वो है setting का लेकिन setting को हम थोड़ी दिर में देखेंगे तो यह इस यहाँ पर आप देख पाओगे तो यहाँ पर हम इसको आगे चेक करेंगे उसके बाद यहाँ पर stress monitoring का भी option है वो इसी एक जगाँ पर दिये हैं तो sleep monitoring, SPO2 feature, heart rate और यहाँ पर stress monitoring आप यहाँ पर देख सकते हो उसके लाबा clock का option है और clock पर अगर आप tap करोगे तो alarm, timer, stopwatch और world clock यहाँ पर आपको एक साथ दिये हैं इस option में और इसके बाद workout का option है और जैसे मैंने बता है आपको यहाँ पर 60 sports mode देखने को मिलते हैं तो यह काफी सही है तो running, cycling, indoor, outdoor, ball game, dance game, combat और other sports तो यह categories है लेकिन अगर आप किसी भी ball sports जैसे मैं किसी भी टैप करता हूँ तो और अंदर इसके कुछ option है जैसे cricket, basketball, badminton, balling, squash, football, volleyball, ball, ping pong तो यह जैसा आप देख सकते हो काफी अच्छे गासे option है और एक चीज़ बलूँगा कि यहाँ पर जो touch response है इस watch का वो मुझे काफी smooth touch response है और मुझे इसका touch response है यहाँ पर काफी सही लगा है उसके बाद अगर आप किसी भी sports mode को चालू करते है जैसे मैं आप basketball चालू क करिए और अगर आप music वगारा सुन रहे हो activity करते हैं तो आप यहाँ से वो control भी कर सकते हो तो मैं इसको यहाँ पर बंद कर देता हूं और जितने भी workout के जो tracking information है आप यहाँ पर sports record में देख सकते हो तो अब यहाँ पर कोई information नहीं है उसके लावा यहाँ पर weather का option है तो आप आपका जो current जो भी एरिया का weather रहेगा वो यहाँ पर दिखाता रहेगा लेकिन उसके लावा है आपके जो आगे के seven days के forecast है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो तो यह भी सही है और उसके बाद वापिस जाते हैं और यहाँ पर हम जाएंगे breathe में तो breathe में obviously अगर आप का music आप यहाँ से control कर सकते हो watch faces भी आप यहाँ से change कर सकते हो home page के अलावा stock के options है flashlight है calculator है और उसके बाद है setting का option और setting में भी यहाँ पर बहुत सारे option है तो सबसे बेले हाँ ब्राइटनेस का option है जैसे मिलता है five level of brightness है तो आप यहाँ से उसे control कर सकते हो उसके बाद यहाँ vibration control का भी option है तो कैसी intensity चाहिए आपको vibration की तो यहाँ से आपकर change कर सकते हो wrist awake का option है जैसे यहाँ पर race to wake वाला feature रहता है screen उपर की तरफ करोगे तो screen on हो जाएगी वापिस से नीचे करूँगा तो यहाँ पर on हो जाती है तो यह जो feature है काफी सही से काम कर रहा है तो इसको यहां से इसको बड़ा घटा सकते हो तो कितनी देर तक on रहे screen मैंने 30 seconds पर क्योंकि वीडियो बना रहा हूं उसके लावा device info का option है dnd option है और उसके बाद जो next option है वो है always on display क्योंकि यहाँ पर आपको emulet display देखने को मिलता है तो यहाँ से आप इसको enable or disable कर सकते हो तो जैसा यहां पर यह home screen है कुछ इस तरह से और जैसी यहां पर यह जो screen है off होगी उसके बाद यहां पर हमारा always on display वह यहां पर on हो जाता है तो देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा और यहां पर always on display की settings हो उसे भी हाँ पर change कर सकते हो तो off screen dials है आप यहां पर pointer या फिर digital इसको भी change कर सकते हो तो अब एक बार इसको check कर लेते हैं और digital वाला always on display वो कुछ इस तरह से रहता है तो यह भी काफी सही है लेकिन अगर आप यह जो option है इसे इनेबल करते हो तो आपकी बैटरी है थोड़ी बहुत यहां पर consume होगी तो यह आपको ध्यान रखना है मुझे काफी सही लगा amulet display के साथ काफी पंची सा कलर आपको देखने को मिलते हैं touch response की में बोलूँगा की यार काफी smooth है इस बार तो display मुझे हाँ पर काफी सही लगा है always on display का भी option है और जैसे features wise 60 plus sports mode है सारे आपको features देखने को मिलते हैं तो अब एक बार मैं इसको पह लग रहे हैं उसके लावा यहाँ पर जो straps की quality की बात को रहे हैं तो वह काफी soft है और में को लगता है कि यहाँ पर आप काफी देर तक या फिर इवन नाइट में अगर आप इसको पहनना चाहते हो sleep tracking को गया रहा के लिए तो भी पहन सकते हो तो मुझे यहाँ पर इस watch की ज पर SPO2 है उसको भी हाँ पर measure कर लेते हैं और यह मेरे blood में oxygen का level है वो मुझे बताएगा लेकिन मैं हर बार की तरह बोलता हूँ यह कोई medical equipment नहीं है आप सिरफ इसको idea लेने के लिए use करो तो थोड़ा सा better रहेगा और इसने मेरे जो blood में oxygen का level बताया है 98% और यहाँ पर आप आपका जो stress का level बताता है high stress है या फिर आप relax हो तो अभी यह measure कर रहा है तो इसने यहाँ पर measure कर लिया है 44 यानि normal है अभी मेरा stress का level लेकिन इसके लावा इसको एक बार table पर रखके भी check कर रहे थे कि यह मेरे table की जो reading से उसे लेता है फिर नहीं तो वैसे भी थोड़ा सा time और SPO2 की जो reading के लिए इसको पहन नहीं होगा यह table की जो reading से उसे measure नहीं करता है तो यह अच्छी बात है उसके बाद call आने पर कुछ इस तरह से notifications आती है तो call कार सकते हो caller का नाम है यहाँ पर आप silent कर सकते हो या फिर quick reply भी कर सकते हो तो मैं किसी पर भी quick reply पर tap कर देता हू है तो यह काफी अच्छी बात है तो यह तो बात हुई इस watch की features के बारे में लेकिन अब आते हैं इसकी app की तरफ क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आप इसकी app के तुरू भी customize कर सकते हो तो सबसे पहले जैसे मैं बता है यहाँ पर आपको noise fit करके जो app है उसे install करना है और इसक option shop का है तो noise का जो catalog है products का वो आप यहाँ पर देख सकते हो activity में जाओगे तो आपके activity वाले जो भी history रहेगी वो आप यहाँ पर देख सकते हो next है यहाँ पर watch face का तो इसके जो default watch faces के लावा आप यहाँ पर और और भी watch faces है उसे install कर सकते हो तो यहाँ पर काफी अच्छी खा दिख जाएगा battery कितनी है आपका connection status है और अगर आप इस पर tap करते हो तो इस watch के जो भी features है आप इसको customize कर सकते हो तो सबसे पहले यहाँ पर ideal alert है तो अगर आप एक जबहाँ पर बैठे रहते हो तो आपको यह alerts भेसा रहेगा तो काफी साही है heart rate monitoring के options है आप यहाँ से enable कर सक drinking water reminder है तो यह मुझे काफी से लगा है उसके बाद set device time है तो basically 12 hour 24 hour यह format में आप यहाँ से इसको change कर सकते हो weather setting है तो आपको यहाँ से इसको enable करना होगा weather के जो भी focus वगरा के लिए उसके बाद notification and alert तो सबसे पहले आपको यहाँ से अपनी जो notification है उसको enable करना होगा और तभी hand wash reminder है तो यह भी काफी useful है my reminders है वो आप यहाँ से set कर सकते हो और उसके लावा जो next option है वो है हाँ पर quick reply का तो जो quick reply के option आपको calling और SMS के time पर आते हैं तो वहाँ से आप custom जो कुछ quick reply है इसे add कर सकते हो तो यहाँ पर presets हैं कुछ लेकिन इसके लावा कुछ और add यहाँ फिर edit करने हो तो वो भी आप यहाँ पर कर पाओगे तो यह मुझे काफी सही option लगा है वर्ड clock है तो आप यहाँ से set कर सकते हो और जो clock stock के options आपको यहाँ पर मिलते हैं तो यह सारे जो app की features है आपको यहाँ पर इसकी जो app में देखने को मिलते हैं app काफी feature rich है मैंने और भी जो noise watches की जो वीडियो में इसको cover किया हूँ है तो आप वो भी check out कर सकते हो तो overall दोस्तों यह है noise color fit ultra 2 और definitely बोलूगा इसकी जो features है वो मुझे काफी सही लगे काफी feature rich watch है और even इसकी जो display है वो मुझे यहाँ पर काफी सही लगे amolet display है काफी यहाँ पर sharp display है punchy colors आपको मिलेंग और even इसकी जो build quality है वो भी हाँ पर काफी सही है काफी premium सी दिखती है watch तो अगर आपको कोई ऐसी watch चाहिए जो premium दिखती हो feature rich हो और यहाँ पर आपको amolet display चाहिए तो definitely आप इस watch की तरफ जा सकते हो और अगर मैं इसके price की बात करूँ तो अभी इसका जो price है वो है 4,499 Ultra 2 मुझे तो काफी सही लगी है आपको कैसी लगी मुझे comment करके बताओ और अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना और इस तरह का content देखना चाहते हो तो इस चैनल को subscribe कर लो तो मिलते है इस तरह की एक और exciting video के साथ और भ्यामन आपको मिलनों आगी बा